Hello and welcome back. आज के इस वीडियो में हम कुछ ज़बरदस्त जानकारी जानने वाले हैं। लोग पिंपल्स से छुटकारा पाने के लिए ना जाने क्या क्या नहीं करते हैं। इसमें कुछ लोग तो कामयाब हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व होने के बजाय और भी जल्दी होने लगते हैं और बढ़ने लगती है। तो प्रॉब्लम के बढ़ने के पीछे हम खुद ही जिम्मेदार होते हैं। हम अपने डेली लाइफ एक्टिविटीज़ में जाने अनजाने में कुछ ऐसी गलती करते रहते हैं जो हमारी प्रॉब्लम को बढ़ाने का काम करती रहती है। ऐसी हालातों से सावधान रहना जरूरी होता है जो आपकी प्रॉब्लम को बढ़ाकर उसे गंभीर बनाती है। जब तक कि आप अपने डेली लाइफ पर एक्टिविटीज़ में सावधानी नहीं बरतते हैं और गलत ही करते रहते हैं तो कोई भी दवा, क्रीम या नेचुरल होम रेमेडीज आप पर कोई असर नहीं दिखाएगी। तो इसलिए आज हम इस वीडियो में साथ ऐसी ही गलतियों के बारे में जानेंगे। जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें, जो कि अक्सर लोग अपना चेहरा धोते समय करते हैं। नंबर एक, ज़्यादातर लोगों को यही नहीं पता होता कि चेहरा कब, कैसे और कितनी बार धोना चाहिए। ज़्यादा चेहरा धोने से भी स्क्रीन के लिए डैमेज होती है। अक्सर लोग सुबह सोकर उठने के बाद चेहरा धो लेते हैं और उसके बाद जब दिल करता है तो धोते हैं या तो नहीं भी धोते हैं, लेकिन ऐसा करना बिल्कुल भी सही नहीं है। सुबह और रात को सोने से पहले चेहरा धोने के साथ साथ अगर आप वर्कआउट करते हैं या फिर ऐसा कोई काम करते हैं जिससे आपका पॉल्यूशन, धूल, मिट्टी और पसीने से सामना होता है, तो ऐसे में भी फेस वॉश करना जरूरी होता है। बाहर जाते हैं तो धूल, मिट्टी और पसीने से हमारा सामना होता है। थोड़ी देर में पसीना तो सूख जाता है, लेकिन धूल, मिट्टी और बैक्टीरिया तब भी हमारी स्किन में मौजूद रहता है। और अगर हम तुरंत चेहरा नहीं धोते हैं तो हमारे स्क्रीन के ऊपर का बैक्टीरिया स्क्रीन के अंदर प्रवेश करके स्किन पॉज को ब्लॉक कर देते हैं, जिससे कि हमारी स्क्रीन के अंदर से आने वाले सीरम और नेचुरल ऑयल बाहर नहीं निकल पाते हैं और बाद में एक भी पिंपल्स और कील मुहासे का रूप लेकर हमारे स्क्रीन के ऊपर निकल आता है। रात को सोने से पहले, सुबह में उठने के बाद और हर वह काम के बाद जिससे पसीना निकलता है, चेहरा का धोना बेहद बेहद जरूरी है। नंबर दो, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो चेहरा धोने में साबुन का इस्तेमाल करते हैं। साबुन किसी भी तरह से हमारे चेहरे की स्क्रीन के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं होता। साबुन खास तौर पर वेजिटेबल फैट या एनिमल फैट और सोडियम से मिलकर बना होता है। हमारे चेहरे की स्किन एसिडिक होती है, जबकि ज़्यादातर साबुन में अल्कलाइन प्रॉपर्टीज पाई जाती है, जो कि हमारी स्क्रीन की प्रॉपर्टी से बिल्कुल ऑपोजिट होता है और इसलिए ये हमारी स्क्रीन के पीएच लेवल को भी बिगाड़ता है। स्क्रीन के नेचुरल हाइड्रेशन को भी बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे स्क्रीन बहुत ही जल्दी बेहद ड्राई हो जाती है और ब्रेकडाउन होने लगती है। साबुन में बहुत ही अधिक मात्रा में फैट भी होता है, जो कभी-कभी हमारे स्क्रीन के रोम छिद्र को ब्लॉक कर देता है। एक्ने और पिंपल्स की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अगर स्किन नॉर्मल और पिंपल फ्री हो तो थोड़ी देर के लिए ऐसा सब इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज हो, लेकिन पिंपल्स वाली स्क्रीन में तो कभी भी साबुन लगाना ही नहीं चाहिए। नंबर तीन, फेस वॉश लगाना। हो सकता है, लेकिन फेस वॉश आपकी स्क्रीन के टाइप के हिसाब से सेलेक्ट करना जरूरी होता है। अगर आप गलत फेस वॉश सेलेक्ट कर लेते हैं तो यह आपकी स्किन को फ़ायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान पहुंचाता है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो डीप क्लीन से इस्तेमाल करें, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो क्रीम बेस्ड फेस वॉश का इस्तेमाल किया जा सकता है, जो आपकी स्किन को हाइड्रेटेड रख सके। फेस वॉश या कोई भी स्किन प्रोडक्ट खरीदने से पहले उसकी इंग्रेडिएंट्स लिस्ट को भी एक बार देख लेना चाहिए कि उसे बनाने में जिस चीज़ का इस्तेमाल किया गया है वह नेचुरल है या नहीं। अगर उसमें sulphate, paraben, artificial colour, preservative और प्रेगनेंसी ऐसे केमिकल का इस्तेमाल किया गया है तो उस प्रोडक्ट को बिल्कुल भी ना खरीदे। नंबर चार, कुछ लोग चेहरा धोते वक्त बहुत देर तक चेहरा को रब करते रहते हैं, लेकिन आपको नहीं पता कि आप अनजाने में बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। आप जितनी देर तक चेहरे को धोते हैं, आपकी स्किन से उतना ज़्यादा नेचुरल हाइड्रेशन रिमूव हो जाता है। बाद में स्किन उतनी ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है और चेहरे को ज़्यादा रब करने की वजह से स्क्रीन में रेडनेस, एलर्जी, स्किन ब्रेकडाउन होने जैसी समस्या शुरू हो जाती है। तो इसलिए चेहरा धोते वक्त हल्के हाथों से धोने के साथ साथ एक मिनट से ज़्यादा देर तक चेहरा कभी भी नहीं धोना चाहिए। नंबर पाँच, लोग स्क्रीन एक्सप्लोरेटिंग मशीन का भी इस्तेमाल करने लगे हैं और यह काफ़ी हद तक सही भी है। इसकी एक्सफोलिएटिंग मशीन आपके चेहरे की डेली स्किन सेल्स को आसानी से रिमूव करता है, जिससे आपकी रियल स्किन बिल्कुल ग्लोइंग दिखती है। लेकिन इसका हफ्ते में एक बार से ज़्यादा इस्तेमाल करना आपको फ़ायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान पहुंचा सकता है। इसमें से हफ्ते में एक बार से ज़्यादा बिल्कुल भी इस्तेमाल न करें। नंबर छः, ये भी अपने आप एक बहुत बड़ी गलती है कि कुछ लोग जिस टॉवल से नहाने के बाद अपने बदन को पोंछते हैं, उसी से अपने चेहरे को भी पोंछ लेते हैं। बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। शरीर के अलग अलग हिस्से में अलग अलग टाइप्स के बैक्टीरिया पाए जाते हैं, जो आपके चेहरे की स्किन को काफ़ी हद तक डैमेज कर सकते हैं। इसलिए हमेशा बदन पोंछने के लिए अलग और चेहरे के लिए अलग टॉवल का ही इस्तेमाल करना चाहिए। एक बार इस्तेमाल करने के बाद दूसरी बार इस्तेमाल करने के लिए उसे वॉश करके इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर सात, अक्सर कुछ लोग चेहरा धोने के बाद मॉइस्चराइजर लगाना बिल्कुल भी जरूरी नहीं समझते। एक्चुअली हम जितनी बार अपने चेहरे को धोते हैं, उतनी बार हमारी स्किन से नेचुरल ऑयल बाहर निकल जाता है, जिसे रिकवर करने के लिए मॉइस्चराइजर लगाना बेहद जरूरी होता है। इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता कि आपकी स्किन ड्राई है या ऑयली है। ऑयली स्किन वाली है तो आप ऑयल फ्री मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो ऑयल बेस्ड मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बस आज के लिए इतना ही। आप इनमें से कौन सी गलती करते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.